जब से केंद्र में भारतीय जनता पार्टी और नरेंद्र मोदी की सरकार बनी है, तब से पाकिस्तान का मुद्दा हमेशा चर्चा का केंद्र बना रहता है। आए दिन कांग्रेस पार्टी चाइना और पाकिस्तान के मुद्दे पर नरेंद्र मोदी और भारतीय जनता पार्टी को आड़े हाथ लेते रहती है। एक बार फिर पाकिस्तान का मुद्दा चर्चा में आया है, चर्चा गर्म है और जोरों पर है, लेकिन इस बार मामला उल्टा पड़ गया है। हर बार भारतीय जनता पार्टी को घेरने में लगी कांग्रेस इस बार खुद फंसती दिख रही है। दरअसल आजकल एक खबर बहुत तेजी से वायरल हो रहा है, जिसमें भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता गौरव भाटिया द्वारा बताया जा रहा है कि देश के पूर्व उपराष्ट्रपति हामिद अंसारी के संबंध पाकिस्तान और वहां के खुफिया एजेंसी ISI से है। अब नमस्कार, आप देख रहे हैं जनता जंक्शन और आपके साथ मैं हूं नीलांबर पाठक और कैमरे के पीछे खड़े हैं विशाल। अब आते हैं खबर की ओर। उपराष्ट्रपति का पद एक सम्मानित पद होता है, उपराष्ट्रपति देश का मस्तक होता है, लेकिन यह खबर पूर्व उपराष्ट्रपति हामिद अंसारी से जुड़ा हुआ है और वाकई यह खबर चौंकाने वाला खबर है। देश के पूर्व उपराष्ट्रपति हामिद अंसारी पर बहुत बड़ा आरोप लगा है। आरोप भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता गौरव भाटिया ने लगाया है। गौरव भाटिया ने एक पाकिस्तानी पत्रकार नुसरत मिर्जा को दिए इंटरव्यू का हवाला देते हुए कहा कि देश के बारहवें राष्ट्रपति और अब पूर्व राष्ट्रपति हामिद अंसारी के संबंध पाकिस्तान के खुफिया इंटेलिजेंस एजेंसी ISI से है। बात यदि वीडियो की करें जिसमें पाकिस्तानी पत्रकार नुसरत मिर्जा द्वारा देश के पूर्व उपराष्ट्रपति हामिद अंसारी पर एक आरोप लगाया गया है, जिसमें उसने यह कबूल किया है कि देश के उपराष्ट्रपति पद पर रहते हुए हामिद अंसारी ने उसे पांच बार भारत बुलाया था और वह पांच बार भारत आया भी है। दिल्ली, कोलकाता, बेंगलुरु सहित पटना के कई जानकारियों को उसने इकट्ठा भी किया है और उसे ISI को भारत के खिलाफ प्रयोग करने के लिए दिया है। आपको बता दें कि पाकिस्तानी पत्रकार नुसरत मिर्जा मिली बजट का संपादक है। पाकिस्तानी पत्रकार पाकिस्तानी पत्रकार नुसरत मिर्जा ने अपने इंटरव्यू में कहा है कि भारत के पूर्व उपराष्ट्रपति हामिद अंसारी ने साल 2010 में उसे आतंकवाद विरोधी सेमिनार में निमंत्रण दिया था, जिसमें उन्होंने उसे ऐसी सूचनाएं बताई हैं जो देश की सुरक्षा के लिहाज से संवेदन संवेदनशील है। जिन सूचनाओं को पाकिस्तानी पत्रकार नुसरत मिर्जा ने पाकिस्तानी इंटेलिजेंस एजेंसी ISI को भारत के खिलाफ प्रयोग करने के लिए देता था। आपको बता दें कि इंटरव्यू के सामने आने के बाद भारतीय जनता पार्टी ने कांग्रेस पार्टी से कई सवाल किए हैं। भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता गौरव भाटिया ने कहा है कि क्या कांग्रेस की सरकार जब सत्ता में थी तो आतंकवाद के खिलाफ देश के सूचनाओं को आतंकवादियों को देकर आतंकवाद के खिलाफ लड़ाई लड़ती थी। हालांकि इस बयान के बाद पूर्व उपराष्ट्रपति हामिद अंसारी ने प्रेस रिलीज जारी कर इस खबर पर भाजपा को दो टूक जवाब दिया है।
देश के अति संवेदनशील सूचना को पाकिस्तानी पत्रकार को देने के जवाब में उपराष्ट्रपति हामिद अंसारी ने कहा कि 11 दिसंबर 2010 को आतंकवाद पर प्रेस कॉन्फ्रेंस का उद्घाटन मैंने किया था। यह कॉन्फ्रेंस अंतर्राष्ट्रीय आतंकवाद और मानव अधिकार को लेकर थी, जिसमें ऑर्गेनाइजर ने लोगों को बुलाया था। मैंने उन्हें यानी पाकिस्तानी पत्रकार नुसरत मिर्जा को कभी नहीं बुलाया और न ही उनसे कभी मिला। अब क्या है पूरी सच्चाई और इस वीडियो पर आगे क्या होने वाला है? क्या सच में उपराष्ट्रपति के संबंध पाकिस्तान के पत्रकार नुसरत मिर्जा से हैं या यह खबर महज भारतीय जनता पार्टी का प्रोपेगेंडा भर है? आपको बता दें कि साल 2007 से 2017 तक हामिद अंसारी देश के बारहवें उपराष्ट्रपति रहे हैं। उपराष्ट्रपति पद पर रहते हुए उन्होंने कई देशों के साथ अच्छे संबंध बनाए हैं, जिस बात की तारीफ खुद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हामिद अंसारी के विदाई समारोह में किया था। हालांकि पूर्व राष्ट्रपति हामिद हालांकि पूर्व उपराष्ट्रपति हामिद अंसारी का विवादों से पुराना नाता रहा है। जब तब भारत के में अल्पसंख्यकों के असुरक्षा को लेकर विभिन्न मंचों पर अपनी बात वे रखते रहते हैं। उन्होंने अपने एक पुराने बयान में कहा था कि भारत में असुरक्षा बढ़ी है और धर्म के नाम पर लोगों को अलग करने की प्रवृत्ति भी बढ़ी है। तब उस वक्त इस बयान के बाद उनकी काफ़ी किरकिरी हुई थी और काफ़ी राजनीति भी गरमाई हुई थी। तो कैसी लगी आपको हमारी यह रिपोर्ट? यदि आप इसे YouTube पर देख रहे हैं तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें, और यदि आप Facebook पर देख रहे हैं तो चैनल को लाइक और शेयर कर दें। बहुत बहुत धन्यवाद।